हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई में व्यस्त होंगे। आपकी इसी पढ़ाई को आगे बढ़ाते हुए आज हम पढ़ने जा रहे हैं एक नया पाठ, एक नया अध्याय, जिसका शीर्षक है फूलों का उत्सव। बच्चों, उत्सव यानी कि त्योहार, खुशी का मौका, है ना? तो आइए सबसे पहले हम इस पाठ का परिचय ले लेते हैं कि इस पाठ में क्या है। सहनशीलता ऐसा गुण है जिससे अलौकिक सुख व आनंद की प्राप्ति होती है। दुष्ट का स्वभाव पीड़ा देना है, किंतु जिसमें सहन शक्ति हो उस पर ही ईश्वर की दया होती है। जैसे बच्चों, आप सभी ने भगवान बुद्ध का नाम सुना होगा, है ना? तो वो कैसे थे? एकदम सहनशील थे। दूसरों पर हमेशा क्या करते थे? दया करते थे। चाहे उनको कोई कितनी भी पीड़ा पहुंचाए, वो क्या करते थे? उस पर कभी भी गुस्सा नहीं करते थे। तो इसलिए उन, उन पर क्या हुई? ईश्वर की कृपा हुई और उन्हें क्या हुआ? ज्ञान प्राप्त हुआ। तो आइए बच्चों, इस कहानी को शुरू करते हैं। आप लोग ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा। थाल फूलों से भरा था, रंग बिरंगे फूल थे और उनकी सुगंध, बच्चों सुगंध यानी कि बहुत अच्छी जब खुशबू आती है उसको कहते हैं सुगंध। सुगंध की तो बात ही ना पूछिए, किस फूल की सुगंध सबसे अच्छी होगी यह कोई नहीं बता सकता। एक की सुगंध लो, दूसरे की भूल जाओ। वे एक ही वृक्ष के फूल नहीं थे, वे एक ही बाग के फूल भी नहीं थे, वे एक गांव के भी फूल नहीं थे। ये फूल दूर दूर से आए थे, गांव गांव नगर नगर से ये फूल लाए गए थे। आज फूल वसंत का उत्सव था, फूलों की रानी का उत्सव था। नगर के राजा की आज्ञा थी कि पूरे राज्य में गांव और नगर में जिसके यहाँ भी सुंदर, सुगंधित और आकर्षक फूलों, आकर्षक यानी कि जो अपनी ओर आपको क्या करते हैं, खींचते हैं, वो क्या होते हैं? आकर्षक, जिनके प्रति आप आकर्षित हो जाते हैं, वह उन्हें राजमहल में पहुंचा दे। लोगों ने सुंदर सुंदर फूल जुटाए, डलियों में केले के हरे हरे ताजा पत्ते लगाकर उसमें फूल रखे। इतनी हिफाजत, हिफाजत यानी कि उनकी क्या करी थी, बहुत ज्यादा देखभाल, उनकी सुरक्षा और सुंदरता से फूलों को रखा गया कि वे सूख ना पाएं, मुरझाने ना पाएं या उनकी सुगंध ना उड़ जाए। फिर उन डलियों पर अपने अपने नाम लिखकर उन्हें राजमहल भिजवा दिया गया। फूलों से भरी सैकड़ों डलियां राजमहल में इकट्ठी हो गई थी। दास दासियां उन डलियों को खोलने लगे।
राजा और रानी एक सिंहासन पर बैठे बैठे उन फूलों को देख रहे थे। जो फूल उन्हें सुंदर और आकर्षक लगते, वे उन्हें अलग रखवा देते। इन सारे फूलों में भी जिसका फूल सर्वोत्तम होगा, उसे इनाम दिया जाने वाला था। इनाम भी कैसा? सोने का बना फूल और इनाम पाने वाला। यदि पुरुष हुआ तो उसके सिर पर राजा सुनहरी पगड़ी बंधवाकर उसका सम्मान भी करने वाले थे। और यदि वह इनाम किसी महिला को मिला तो उसे सुनहरी किनारी वाली बनारसी साड़ी भेंट दी जाने वाली थी। सारे फूल इकट्ठे किए गए और उनमें से चुन चुनकर सबसे सुंदर फूल अलग जगह रखे गए। उन सुंदर फूलों से राजमहल की मालिन एक सुंदर हार बनाएगी। उस हार को सोने के थाल में रखा जाएगा। नगर के लोग इन सारे फूलों को सजाकर राजमहल तक लाएँगे। राजा और रानी भी फूलों का श्रृंगार करेंगे और उनका श्रृंगार भी देखने लायक होगा। बड़े बड़े कलाकार उन फूलों से अपार शोभा वाली सजावट करेंगे। राजा तथा रानी फूलों से सज संवर कर आगे आगे चलेंगे। उनके पीछे पीछे नगर के लोग चलेंगे। मधुर सहनाई बजेगी और धूमधाम होगी। सब मंदिर तक जाएँगे, फूलों की माला भगवान के गले में पहनाएँगे। उस समय सात स्वर वाले सात शंख एक साथ बजाए जाएँगे। मधुर स्वर वाली झालर की आवाज़ गूंजने लगेगी। लोग जय जयकार करेंगे, नारे लगाएँगे। रंगीले रुपहले बसंत का यह उत्सव होने वाला था। इसीलिए दूर दूर के गांवों से अच्छे अच्छे और रंग बिरंगे आकर्षक सुगंधित फूल लाए गए थे। चुने हुए उत्तम फूल चांदी के थाल में सजाए गए थे। वे फूल स्वयं भी प्रसन्नता से जैसे खिल उठे थे। गुलाब का फूल अपनी पंखुड़ियाँ फैलाए बैठा था। उनकी तरफ़ देखकर चंपा का फूल मुस्कुरा रहा था। चंपा के फूल ने गुलाब के फूल से कहा, गुलाब भाई, जरा मेरा रूप तो देखो, हल्का हल्का केसरी रंग मेरे शरीर में है और ऊपर की पंखुड़ियाँ दूध जैसी सफ़ेद हैं। मेरी सुंदरता तो कोई पारखी ही कर सकता है। देखो ना, आपका तो बस एक सा रंग है। तभी मोगरे का फूल बीच में बोल उठा, दूध जैसा रंग तो किसी दूसरे फूल का हो ही नहीं सकता। यह रंग रूप तो सिर्फ़ मेरा ही है। पूर्णिमा की रात, बच्चों, पूर्णिमा यानी कि जिस दिन चंद्रमा क्या होता है, पूरा आते हैं आकाश में। आपने देखा होगा चंद्रमा क्या करते हैं, घटते बढ़ते रहते हैं। जिस दिन चाँद आकाश में पूरा आता है, उस रात को कहते हैं पूर्णिमा की रात। तो पूर्णिमा की रात में मेरे रूप रंग और खुशबू का तो कहना ही क्या, उसे देखकर तो आकाश के चंदा मामा का मन भी डोल डोल उठता है। डोल डोल उठता है यानी कि मन उनका क्या हो जाता है, बहुत प्रसन्न उठता है। इस तरह एक के बाद दूसरा फूल बोलता जाता और अपने अपने रूप रंग और खुशबू का बखान करता जाता। बच्चों, बखान करना यानी कि उसकी व्याख्या करना, उसको बताते जाना। तभी वहाँ सन्नाटा छा गया। सन्नाटा यानी कि एकदम शांति जब हो जाती है तो कहते हैं एकदम से सन्नाटा छाना। सब खामोश हो गए, सभी फूल जैसे भयभीत हो उठे। बच्चों, भयभीत होना यानी कि डरने लगे, वहाँ डर सा छा गया। राजमहल की मालिन वहाँ आ पहुँची थी। उसके हाथ में चांदी की चमकती सुई थी, रेशम का धागा था। मालिन नीचे बैठ गई, फूल का थाल अपने निकट खींच लिया। सुई में उसने धागा पिरोया। सारे फूल यह देखकर सहम उठे। अभी थोड़ी देर पहले वे प्रसन्न थे, लेकिन सुई और मालिन को देखते ही उनकी प्रसन्नता गायब हो गई। उन्हें किसी की कुटिल हँसी सुनाई दी। कुटिल यानी कि कुटिल हँसी क्या होती है? एक ऐसी हँसी जिसमें क्या हो, कुटिलता समाई हो, यानी कि क्या हो, अच्छे के साथ कुछ ना कुछ क्या हो, गलत इरादे हो, उसको क्या कहते हैं। ऐसी हँसी जब होती है कि जब मन में क्या हो, कुछ दुर्भावना चल रही हो या कुछ शैतानी चल रही हो या फिर कुछ चालाकी चल रही हो, तो उसको कहते हैं कुटिलता। सारे फूलों ने ऊपर देखा, सुई की नोक दिखाई दी, जैसे काले सर्प की जीभ। बच्चों, सर्प यानी कि आप सभी जानते हैं काले रंग के सांप को क्या कहते हैं, काला सर्प। हाँ, वह सुई की ही हँसी थी। सारे फूलों ने उसकी तरफ देखा तो सुई बोली, क्यों भोले कोमल फूल, डर गए ना? फूल कांप उठे, उनकी श्वास जैसे नीचे ऊपर होने लगी। श्वास यानी कि साँसें। सुई बोली, संसार में जितने भी रंग हैं वे सभी भगवान ने तुम फूलों को दिए हैं। रंग और सुगंध भी तुम्हें मिली है। जहाँ रंग हो वहाँ रूप होता ही है। रंग और रूप हो लेकिन कोमलता न हो तो शोभा नहीं रहती। तुम फूलों को तो कोमलता भी मिली है, लेकिन अब देखो रंग रूप सुगंध और कोमलता पर मेरा शासन चलने वाला है। तभी एक फूल ने सुई की नोक की चुभन महसूस की। वह फूल सिसक उठा। सिसक उठा यानी कि रोने को तैयार हो गया एकदम। उसने अपनी आँखें बंद कर ली। सुई हँसी और फिर बोली, देखा ना, मैं सुई हूँ, तुम्हें बेध डालूँगी। और सुई गुस्से में आ गई। एक के बाद एक फूल उठाकर सुई ने बेधने शुरू कर दिए। सारे फूलों को बेध कर माला बना दी। सुई के गुस्से का पारावार न था। होंठ भींच कर अपनी मुख मुद्रा कठोर बनाकर बोली, तुम कोमल फूल हो, मेरे द्वारा बेधे जाने पर रोते क्यों नहीं? मैंने तुम्हें चुभन दी, फिर भी तुम चुप क्यों हो? रो रो ना। अब धागा हंसा। सुई आँखें फाड़कर बोली, अरे ओ धागे, तुम क्यों हंसे? धागा बोला, सुई बहना, जिसमें रंग और रूप हो, सुगंध और कोमलता हो, लेकिन सहनशीलता न हो। बच्चों, सहनशीलता यानी कि सहन करने की क्षमता, किसी भी बात को सहन करने की जो क्षमता होती है वो क्या कहलाती है? सहनशीलता। तो धागा क्या कह रहा है कि जिसमें सहनशीलता न हो उसकी सारी अच्छाइयां ढकी रह जाती हैं। दुष्ट केवल पीड़ा देते हैं, उस पीड़ा को जो सहन कर लेता है उस पर भगवान दया करता है। कैसी दया, किसकी दया? सुई का स्वर अभी भी तेज था। धागे ने कहा, पाप करने वाले को दया की बात समझ नहीं आती। देखो वह रानी माँ आ रही हैं। रानी आई, फूलों की माला उठाकर देखी, धागे में से सुई निकालकर फेंक दी। धागे ने अब कहा, देखो सुई बहन, दुख सहने वाले को क्या मिलता है। अब यह फूलों की माला लेकर रानी माँ देव मंदिर में जाएँगी। देव मंदिर यानी कि भगवान के मंदिर में जाएँगी और भगवान के गले में माला पहना देंगी। कोमल फूलों को बेधा गया, उस अपार पीड़ा को उन फूलों ने सहन कर लिया। उसका फल यह मिला कि वे देवताओं के गले में जा बैठेंगे। रानी फूलों की माला लेकर चली गई और जाकर भगवान के गले में वह माला पहना दी। फूलों की सारी पीड़ा भगवान के स्पर्श से दूर हो गई। स्पर्श यानी कि भगवान के छूने से क्या हो गई, उनकी जो पीड़ा थी वो सारी दूर हो गई। एक प्रकार का अलौकिक सुख और आनंद उन फूलों ने अनुभव किया। बच्चों, अलौकिक यानी कि ऐसा सुख जो क्या है, इस लोक से नहीं मिल सकता है, जिसको हम बोल सकते हैं दिव्य सुख। अलौकिक सुख एक दिव्य सुख जो इस लोक, एक होता है लौकिक सुख, एक होता है अलौकिक। जितनी भी सुख सुविधाएँ हमें इस संसार में मिलती हैं वो क्या कहलाती हैं, लौकिक सुख। और अलौकिक सुख क्या है, उस परमात्मा को प्राप्त करने का, आध्यात्म की ओर जाने का जो सुख है वो क्या कहलाता है, दिव्य और अलौकिक सुख। तो ऐसा ही सुख क्या है, उन फूलों ने महसूस किया और सुख और आनंद उन फूलों ने अनुभव किया।
तो बच्चों, कैसा लगा आपको ये पाठ? आशा करती हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा और आपने इससे क्या सीखा कि हमें क्या करना चाहिए? हमें सहनशील बनना चाहिए। अगर कोई तुम पर गुस्सा कर रहा है, डांट रहा है या तुम्हें कोई पीड़ा पहुँचा रहा है तो कभी भी क्या है, उसके साथ आप भी ज़ोर से चिल्लाने लगोगे, है ना? और एक आपको थप्पड़ मारा, आपने दो मार दिए तो आपको क्या करना है? ऐसा नहीं करना है। आपको अपने अंदर धैर्य और सहनशीलता के गुण को विकसित करना है, जिससे आपको भविष्य में बहुत ही ज़्यादा लाभ होगा। तो बच्चे ऐसे ही पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए और हाँ, इसका अभ्यास भी ज़रूर कीजिए।